शारजाह ने चार दिन की छुट्टी का किया ऐलान। नमस्कार, मैं हूं प्रिया झा और आप देख रहे हैं uae khabar. खबर शुरू करने से पहले आपको जानकारी देते चले कि अब आप हमसे हमारे व्हाट्सएप पर भी जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको यूएई से जुड़ी जितनी भी खबरें हैं वो सबसे पहले मिलेंगी। आपको बता दें, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमने अपना व्हाट्सएप का लिंक दे दिया है, तो आप वहां जाकर भी हमसे जुड़ सकते हैं। तो चलिए अब खबर शुरू करते हैं। शारजाह सरकार ने पैगंबर मोहम्मद के जन्मदिन को चिन्हित करने के लिए आधिकारिक छुट्टी की तारीखों की घोषणा की है। सार्वजनिक क्षेत्र के कर्मचारियों को गुरुवार 28 सितंबर से पेड हॉलिडे मिलेगा। चूंकि शारजाह के सरकारी कर्मचारियों को तीन दिन की वीकेंड की छुट्टी मिलती है, शुक्रवार से रविवार तक, इसीलिए यह छुट्टी उनके लिए चार दिन की वीकेंड में तब्दील हो जाती है। कर्मचारी सोमवार 2 अक्टूबर से वापस काम पर फिर से लौट जाएंगे। वहीं संयुक्त अरब अमीरात के बाकी हिस्सों में संघीय सरकार के कर्मचारियों और निजी क्षेत्र यानी कि प्राइवेट सेक्टर के कर्मचारियों को शुक्रवार 29 सितंबर को एक दिन की छुट्टी मिलेगी। यह संयुक्त अरब अमीरात में आखिरी लंबा वीकेंड होगा, क्योंकि राष्ट्रीय दिवस की छुट्टियां 2 और 3 दिसंबर शनिवार और रविवार को पड़ती है। वहीं बता दें, इससे पहले यूएई ने पैगंबर मोहम्मद के जन्मदिन को चिन्हित करने के लिए आधिकारिक पेड हॉलिडे की घोषणा की थी। इस अवसर को चिन्हित करने के लिए संघीय सरकारी कर्मचारी यानी कि फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉय को शुक्रवार 29 सितंबर को एक दिन की छुट्टी दी गई है। चूंकि अधिकांश सरकारी कर्मचारी को शनिवार रविवार को छुट्टी मिलती है, इसीलिए यह छुट्टी उनके लिए तीन दिन के वीकेंड में तब्दील हो जाती है। वहीं प्राइवेट सेक्टर के कर्मचारी को भी शुक्रवार को ही छुट्टी मिलेगी, क्योंकि यूएई कैबिनेट निजी यानी कि प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों क्षेत्रों के कर्मचारियों को समान संख्या में छुट्टियां देता है। यह संयुक्त अरब अमीरात में आखिरी लंबा वीकेंड होगा, क्योंकि राष्ट्रीय दिवस की छुट्टियां दो और तीन दिसंबर यानी कि शनिवार और रविवार को पड़ती है। इस वर्ष निवासी ने कई लंबे वीकेंड का आनंद लिया है, जिसमें इस्लामी अवकाश ईद अल अदा के लिए छः दिन का छुट्टी और ईद उल फित्र के लिए चार दिन की छुट्टी शामिल है। हालांकि 2024 के लिए आधिकारिक छुट्टियों की घोषणा अभी बाकी है, लेकिन निवासियों को ईद उल फित्र के लिए छः दिन की छुट्टी और ईद अल अधा के लिए पाँच दिन का वीकेंड मिलने की संभावना इस बार जताई जा रही है। फिलहाल के लिए बता दें कि शारजाह में चार दिन की छुट्टियों का ऐलान हुआ है। एक दिन की छुट्टी पैगंबर मोहम्मद के जन्मदिन के अवसर पर दी गई है, वहीं बाकी के दिन इन लोगों का वीकेंड रहता है। शारजाह में जितने भी कर्मचारी काम करते हैं उनके लिए तो ऐसे में यह छुट्टी चार दिनों की हो जाती है।
emirates draw दे रहा है जीतने का शानदार मौका। एमिरेट्स अपनी दूसरी एनिवर्सरी पर दे रहा है ये अपॉर्चुनिटी। emirates draw अपनी दूसरी एनिवर्सरी के रेफरल ने मजा दोगुना कर दिया है। संयुक्त अरब अमीरात का प्रमुख ऑपरेटर emirates draw अपनी दूसरी एनिवर्सरी की तैयारी कर रहा है। लकी ड्रॉ के सम्मान में प्रतिभागी इजी सिक्स, फास्ट फाइव और मेगा सेवन गेम्स में एक अक्टूबर को रात साढ़े आठ बजे यूएई के समय के अनुसार अपनी रेफरल जीत को दोगुना कर सकते हैं। इसीलिए इस बार छह विजेता के बजाय दो विजेता होंगे। बता दें वहीं इजी सिक्स में बारह विजेता होंगे, फास्ट फाइव में छह विजेता होंगे और मेगा सेवन में तीस विजेता होंगे, जो रोजाना पंद्रह से बिल्कुल दोगुना है। रेफरल के विजेताओं का खुलासा उनतीस सितंबर, तीस सितंबर और एक अक्टूबर को किया जाएगा। पिछले साल चार लाख से अधिक प्रतिभागियों के साथ emirates draw ने क्षेत्र के शीर्ष रेफरल विकल्प के रूप में अपनी स्थिति को मजबूत कर ली है। emirates draw प्रतिभागियों को मेगा सेवन ड्रॉ के साथ 100 मिलियन दिरहम यानी भारतीय मुद्रा में लगभग दो करोड़ से ऊपर रुपए का भव्य पुरस्कार जीतने के लिए हर हफ्ते तीन गेम खेलने का मौका देता है, जो मध्य पूर्व, अफ्रीका और एशिया में सबसे बड़ा पुरस्कार है। वहीं इजी सिक्स एक साधारण साप्ताहिक ड्रॉ है। पंद्रह मिलियन दिरहम जो कि भारतीय मुद्रा में लगभग चौंतीस लाख रुपए होते हैं का भव्य पुरस्कार प्रदान करता है। emirates draw ने हाल ही में अपना फास्ट फाइव गेम भी लॉन्च किया है, जो प्रतिभागियों को 25 दिरहम के टिकट के साथ जीतने का सबसे शानदार मौका देता है। प्रतिभागी न केवल अगले 25 वर्षों तक महीने भर पच्चीस हजार दिरहम के प्रभावशाली भव्य पुरस्कार के लिए कंपटीशन करते हैं, बल्कि तीन प्रतिभागी पचहत्तर हजार दिरहम जो भारतीय मुद्रा में लगभग सत्रह लाख रुपए होते हैं, पचास हजार दिरहम जो भारतीय मुद्रा में लगभग साढ़े ग्यारह लाख रुपए होते हैं और पच्चीस हजार दिरहम की पर्याप्त राशि जीत सकते हैं। बता दें संगठन ने अपने दो साल के इतिहास के दौरान लगभग साढ़े छह लाख से अधिक विजेताओं को कुल 123 दिरहम मिलियन के नगद पुरस्कार दिए हैं, जो एक समर्पण का प्रदर्शन करता है जो सिर्फ खेलों से परे है। अगर आप चाहें तो आप भी इसमें आसानी से भाग ले सकते हैं। emirates draw वेबसाइट या ऐप की मदद से आप भी 25 दिरहम की टिकट खरीद सकते हैं। इसकी मदद से आप लाखों करोड़ों की रकम जीत सकते हैं। तो ये थी तमाम जानकारी। बने रहिए ऐसी खबरों के लिए uae khabar पर।